NEET परीक्षा के परिणाम को लेकर के पूरे देश में हंगामा मचा हुआ है। छात्र लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, सड़कों पर उतर रहे हैं। छात्रों का आरोप है कि परीक्षा में बड़े पैमाने पर धांधली की गई है, जिसकी वजह से परीक्षा को दोबारा कराया जाना चाहिए। इसी दौरान सुप्रीम कोर्ट ने छात्रों की तरफ से दायर की गई याचिका को खारिज कर दिया, जिसमें कहा गया था कि काउंसलिंग ना कराई जाए, लेकिन काउंसलिंग कराई जाएगी। छात्र हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि आखिर उन्हें क्यों लगता है कि इस पूरी परीक्षा में धांधली हुई है। क्यों लगता है आपको कि धांधली हुई है?
सर सब कुछ सामने है, कुछ लगने ना लगने की बात ही नहीं है। सारे प्रूफ सामने हैं, सारे बच्चे बाहर हैं और कितने बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, मेरे हाथ में कितने प्रूफ्स अभी प्रेजेंट हैं। कोई ट्वेल्थ में फेल है तो वो NEET में 705 पा रहा है, टॉपर बना बैठा है। कहीं पे एक ही सेंटर में कितने बच्चे फर्स्ट आ रहे हैं और जो नंबरिंग पॉसिबल नहीं है वो मार्कशीट्स रिलीज़ हो रही हैं, सब कुछ सामने है। It is on on government and S C, that is Supreme Court completely कि वो क्या वर्डिक्ट देते हैं, बिकॉज जो है वो सब कुछ ट्रांसपेरेंट है। And if people try to blindfold themselves in spite of watching these things at the verge where we just can't do anything.
पहले ये बिहार में पेपर लीक हुआ चार पेपर के पहले, उस पर एप्ली मतलब एफ I R application भी हुआ, लेकिन उसको मानने को एन टी ए तैयार नहीं है, जो साफ साफ प्रूफ है और एन टी ए इसको भी नकार दी है। और दूसरी चीज़ ये है कि ग्रेस मार्किंग की बात हुई है, लगभग पंद्रह सौ तिरसठ बच्चे आप टाइम के टाइम के बदले में आप मार्क्स दे रहे हैं, ये कहाँ का न्याय है?
अटेम्प्ट में मैंने सर 645 मार्क्स स्कोर किया और इस मार्क्स पे आप इधर देख सकते हैं सर, सारे बच्चों के फ़ोटो लगे हैं, अच्छे अच्छे कॉलेजेस मिलते हैं सर। और इस साल मैं ऐसी जगह पे खड़ा हूँ जहाँ मुझे कोई कॉलेज अलॉट होने के भी चांसेस नहीं है सर। और एनटीए सर, ये national testing agency के नाम पे इनका नाम होना चाहिए नेशनल टी एजेंसी सर, उतना ही इनके लिए पर्याप्त है।
बहुत जगह पे जो है पेपर लीक हुआ है, ऐसी मतलब बातें सामने आ रही हैं, तो गवर्नमेंट को इस पे एक्शन लेना चाहिए ना। मतलब अब बच्चे कह रहे हैं कि पेपर लीक हुआ है, जिन स्टूडेंट्स के पास पेपर पहुंच, पहले से पहुंच गया था वो भी कह रहे हैं कि मतलब हमको पेपर पहले से मिला, हमको रटवाया गया, तो इस पे गवर्नमेंट को कुछ एक्शन लेना चाहिए ना।
एग्ज़ाम तो होनी चाहिए, क्यों मालूम है कि बहुत से स्टूडेंट्स जो है जो पेपर उन्हें मिल चुका वो पहले से पढ़े हैं। जैसे अभी रिसेंटली केस आया था कि एक गाड़ी में चार स्टूडेंट्स थे, तो उन जो मतलब लेकर गए थे उनके पास तो सब एडमिट कार्ड थे, तो पुलिस ने जब पकड़े तो उन्होंने चेक किया कि चार एडमिट कार्ड तुम्हारे पास क्यों है, तो इस उसमें से एक स्टूडेंट्स को पकड़े तो उन्होंने कहा कि हमें एक दिन पहले रात में ही लेकर गए थे, पूरे आंसर पूरे रटवाया गया।
परसेंट जेन्युइन है सर, बच्चे ऐसे नहीं बोलेंगे। ये जो बच्चे हैं सब बहुत सिंसियर और बहुत मेहनत करने वाले बच्चे हैं। 600 से ऊपर नंबर लाना सर 720 में से, जहां निगेटिव मार्किंग भी हो, आसान कार्य नहीं है। एनटीए से जवाब जरूर मांग लिया सुप्रीम कोर्ट ने। अब जो बाकी पीआईएल दाखिल होंगे उस पर सुनवाई दो चार दिन में होने वाली है, तो उसमें हंड्रेड परसेंट हमारी बात सुनी जाएगी।
कई सवाल हैं जिन सवालों के जवाब एनटीए को देना ही चाहिए। अगर इन सवालों के जवाब नहीं मिलते हैं तो संशय लगातार बरकरार रहेगा, सवाल लगातार उठते रहेंगे, क्योंकि सरकार के ऊपर भी लगातार सवाल उठते रहे हैं कि सरकार सही से परीक्षा कराने में, नकलविहीन परीक्षा कराने में कहीं ना कहीं असफल रही है और ये मुद्दा लोकसभा चुनाव में बहुत तेज़ी से काम भी किया है। वीडियो जर्नलिस्ट अमित सिंह के साथ श्याम तिवारी, News State कानपुर।